इन क्लाइंट का हमने पहले Georgia का वीज़ा कराया था, Georgia उन्होंने ट्रैवल किया, अब इनको ये स्टिकर वीज़ा मिल गया टर्की का। टर्की का स्टिकर वीज़ा मिल गया। अब ये यूरोप का गेटवे है भाई, यानी कि अब इनका जो Schengen वीज़ा है वो भी ऑलमोस्ट पक्का हो चुका है कि 99% वो भी मिल जाएगा। तो भाई देखो, ऐसे ही आप लोग भी अपनी ट्रैवल हिस्ट्री पे काम कर सकते हो। अच्छी कंट्री यानी कि ज़्यादा बड़ी कंट्री से ट्रैवल करने से पहले इनिशियली अगर आप स्टार्टिंग में ही अप्लाई करते हैं तो रिजेक्शन के चांस रहते हैं। तो अब इनका भी प्रोसेस जैसे ऐसे किया था कि पहले इनका जो Georgia का देखो काफ़ी अच्छा सक्सेस रेट रेशियो है अभी के टाइम में, इनको Georgia का वीज़ा मिल गया। Then हमने टर्की का इनका अप्लाई किया, टर्की का भी वीज़ा मिल गया, अब इनका यूरोप का भी वीज़ा आने वाला है जल्दी। तो ऐसे ही भाई ये सारी चीज़ें मैं इसलिए शेयर करता हूँ कि जो लोग वीज़ा लेते हैं, ट्रैवल करते हैं और फिर अच्छी कंट्री का वीज़ा भी मिल जाता है। तो आप लोग भी इस चीज़ को समझो, किसी एजेंट को पैसे देने से बढ़िया आप खुद अपने ऊपर इन्वेस्ट करो भाई, और आपको अच्छी से अच्छी कंट्री भी वीज़ा दे देगी। टर्की का वीज़ा का फुल प्रोसेस, कैसे आप ये वीज़ा ले सकते हो, क्या इसकी कॉस्ट है और क्या इसका प्रोसेस है, प्रोसेसिंग टाइम क्या है, डॉक्यूमेंट्स क्या लगते हैं, कैसे अपॉइंटमेंट होती है, कितने की अपॉइंटमेंट है, वो सारी चीज़ें आपको इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। और जिनको भी टर्की का वीज़ा चाहिए तो भाई फटाफट इंस्टा पे फॉलो करो, मैसेज करो, वहां पे हम डिस्कस करते हैं और आपको वीज़ा मिल जाएगा भाई। अगर आपके अकाउंट में बैलेंस भी कम है, ठीक है, 2 लाख से भी कम है, 1.5 लाख के आसपास आपके अकाउंट में बैलेंस है, इवन then आप इस वीज़ा को अप्लाई कर सकते हो, क्योंकि एम्बेसी खुद बोलती है कि भाई 1 लाख से ज़्यादा आपके अकाउंट में पैसे होने चाहिए। तो बहुत सारी चीज़ें हैं, अच्छा टाइम है अभी टर्की का वीज़ा अप्लाई करने का, क्योंकि इससे बढ़िया टाइम शायद अभी नहीं मिलेगा। अगर आपको ये वीज़ा मिल जाता है तो भाई Schengen के बहुत अच्छे चांस आपके बनते हैं। तो यही वीडियो। तो hello friends, welcome back to the channel. मैं robin_dhiman आपका स्वागत करता हूं। और भाई इस वीडियो में हम बात करेंगे टर्की के अप्रूव्ड वीज़ा के बारे में। तो ये भाई टर्की का वीज़ा है और बहुत सारे लोग इसके बारे में पूछ रहे थे। भाई एक्चुअली ये यूरोप का गेटवे होता है, मैं आपको सही बताऊं तो भाई अगर ये स्टिकर वीज़ा आपको लेना है टर्की का, तो आपको ये स्टिकर वीज़ा कैसे मिलेगा, इनका कैसे अप्रूव हुआ है, तो वो सारा मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। और इस वीडियो में आपको ऑफिशियल स्टेटमेंट, जो इनकी चेकलिस्ट होती है ऑफिशियल, उसके हिसाब से मैं डॉक्यूमेंट्स भी आपको समझा दूंगा कि एक्चुअल में क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड हैं, क्या इसका पूरा प्रोसेस है, कैसे कैसे आप इसको कर सकते हो और इसमें कितना टाइम लगता है, ठीक है। तो टर्की को लेकर बहुत सारे डाउट भी है लोगों के और बहुत सारा कन्फ्यूजन भी है। और कन्फ्यूजन इसलिए कि भाई एक तो ये महंगा ज़्यादा है, महंगा इन द सेंस इसकी अपॉइंटमेंट जो होती है वो ही आपको ऑलमोस्ट सेवन थाउजेंड रुपये की पड़ेगी, यानी कि सात हज़ार रुपये की तो इसकी अपॉइंटमेंट आपको मिलेगी। ऊपर से जब आप वी एफ एस में जाते हैं, क्योंकि इनका प्रोसेस जो है वी एफ एस के थ्रू होता है, तो वहाँ पे आपके आठ से दस हज़ार रुपये लगते हैं। आठ से दस हज़ार रुपये इसीलिए क्योंकि एम्बेसी फ़ी, आपका वी एफ एस चार्जेस, आपके कुरियर चार्जेस, S M S charges, ये सारे चार्जेस मिला के so almost eight to ten thousand rupees आपको आपके वी एफ एस में लगते हैं।
तो ये वहाँ पर आपका खर्चा है। ऊपर से जो सर्विस चार्जेस है, फाइल रेडी करने का चार्जेस है वो अलग से। तो भाई टर्की का वीज़ा गेटवे ऑफ यूरोप क्यों है? क्योंकि भाई ये वीज़ा मिलने के बाद आपके जो यूरोप के चांसेस हैं वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं यूरोप का वीज़ा मिलने के। तो इसीलिए मैंने बोला कि यूरोप का गेटवे है, क्योंकि टर्की का वीज़ा जिसके पास होता है तो उसके बहुत अच्छे चांस रहते हैं कि भाई उसको इन फ्यूचर जब वो शेंगन अप्लाई करते हैं तो उनके उनको वीज़ा मिलता है। पुराने केसेस पहले हैं बहुत सारे ऐसे जिनको इनको वीज़ा मिला है टर्की का, उन्होंने शेंगन का अप्लाई किया और ईजिली वीज़ा मिल गया। और ऊपर से भाई ये स्टिकर वीज़ा है, इसकी वैल्यू भी है। सिर्फ और सिर्फ महंगा करके काफ़ी सारे लोग इससे पीछे हट जाते हैं कि यार ये महंगा ज़्यादा है, बट हाँ, लेकिन अभी के टाइम में इसका रिस्पॉन्स ठीक है। अगर आप लोग चाहो तो इसको आप डेफिनेटली कंसीडर कर सकते हो अगर ये वीज़ा भी आपको चाहिए तो। तो अभी मैं आपको पूरा प्रोसेस बता दूंगा इसका कि क्या इसका प्रोसेस है, कैसे आपको ये करना है और कैसे आप इसको कर सकते हो। तो भाई देखो, जिन लोगों को बहुत सारे बंदे पूछते हैं कॉन्टैक्ट कैसे करें, मैसेज आते हैं आपके instagram पे भी, यूट्यूब पे भी। तो भाई कॉन्टैक्ट आपको सिर्फ ऐसे करना है, आपको instagram पे फॉलो करके मैसेज करना है बस। बाकी वाइज सारे इन्फॉर्मेशन, कॉन्टैक्ट नंबर, डिटेल सारी सब कुछ आपको किसी भी कंट्री के रिलेटेड आपको जो करना है तो वो आप कर सकते हो, कोई इशू नहीं है, क्योंकि विदाउट एनी प्रॉब्लम आप हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हो। कोई चार्जेस भी नहीं है भाई, बात करने के कोई चार्जेस नहीं है। एंड सिंपली आपको फॉलो करके मैसेज करना है, वहाँ पे आपको रिप्लाई मिल जाएगा। और किसी भी कंट्री का, जिस भी कंट्री का अप्लाई करना चाहते हो वहाँ पे आप डेफिनेटली अप्लाई कर सकते हो। instagram का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ठीक है, और वीडियो के स्टार्टिंग में भी आ जाता है भाई, तो आप वहाँ से हमें कांटेक्ट कर सकते हो। तो टर्की के वीज़ा के लिए भाई प्रोसेस पूरा मैं बता देता हूँ तो कैसे आपको ये मिलेगा। एंड अगर आपको यूरोप का अप्लाई करना है तो इससे पहले आप इस कंट्री का वीज़ा अप्लाई करो। This is the best option अगर आपको यूरोप का वीज़ा लेना है तो, ठीक है। देखो इसमें अब बहुत सारा प्रोसेस इसका ये है, थोड़ा सा एक्सपेंसिव है, बाकी सब कुछ सेम है। जैसे हम किसी शेंगन का वीज़ा अप्लाई करते हैं, कोरिया करते हैं, Japan का करते हैं, प्रोसेस उनके जैसा ही है। तो मैं आपको लैपटॉप पे लेके चलता हूँ, वहीं पे आपको दिखा दूंगा, बता दूंगा। तो यहाँ पे भाई आप देख सकते हो ये इनकी ऑफिशियल वेबसाइट है जहाँ पे सारी डिटेल्स आप लोगों को भी मिल जाएगी। तो स्केड्यूल अपॉइंटमेंट, देखो जो अपॉइंटमेंट का चार्जेस है वो मैं आपको बता देता हूँ भाई, six eight one four during the appointment you have to pay. और बाकी इसका जो अमाउंट है वो टेन थाउजेंड, ये इन्होंने देखो दे रखा है, ऑलमोस्ट साढ़े दस हज़ार रुपये हैं। तो ये आपको कैश देना पड़ेगा, ठीक है, ये ध्यान रखना भाई, कैश लेके जाना, वी एफ एस वाले कैश लेते हैं, ठीक है। तो ये इनका पूरा वो प्रोसेस है और इसमें आपको सर्विस चार्जेस या जो भी है सारा मिला के वो आप इनका वो कर सकते हैं। तो प्रोसेसिंग टाइम देख लेते हैं भाई कि प्रोसेसिंग टाइम क्या है।
फोर वर्किंग डेज में, चार दिन के अंदर ये आपको वीज़ा मिल जाता है भाई। चंडीगढ़ में इतना है, जयपुर में इतना है, तो कितना अच्छा प्रोसेस है, स्मूथ प्रोसेस है, बिल्कुल बढ़िया। तो इस कंट्री का वीज़ा आप डेफिनेटली ले सकते हो भाई, बहुत ही अच्छे चांसेस हैं कि आपको ये वीज़ा मिल जाएगा और प्रोसेस टाइम भी बिल्कुल कम है, बड़े ही आराम से आप इसको कंसीडर कर सकते हो। तो टर्की का वीज़ा भाई थोड़ा सा एक्सपेंसिव ज़रूर पड़ता है, बट चांसेस हैं आपके कि श्योर अगर आपको शेंगन नहीं मिला या फिर कोई भी वीज़ा आपको नहीं मिला तो आप इस कंट्री को डेफिनेटली कंसीडर कर सकते हो। और थोड़ा सा डॉक्यूमेंटेशन बहुत ज़रूरी है भाई, डॉक्यूमेंटेशन आप थोड़ा ध्यान से समझना। तो भाई देखो ये इसकी चेकलिस्ट है, ठीक है। ये एक वीज़ा एप्लीकेशन फॉर्म है जो आपको भरना है, ब्लैक पेन से आपको भरना है वो। एंड दूसरा आपका ओरिजिनल पासपोर्ट हो गया, टू ब्लैंक पेजेस उसमें होने चाहिए और एक वैलिड पासपोर्ट। वैलिड पासपोर्ट का मतलब आप लोग सभी जानते हैं कि कैसा होता है, तो वो आपके पास होना चाहिए। एक कवरिंग लेटर होना चाहिए आपके पास, कवर लेटर सबसे इंपॉर्टेंट होता है, उसमें पूरा आपका प्लान, ये देखो उन्होंने लिखा है कि details, person detail, duration, stay, occupation, expenses, कैसे कैसे क्या आप करोगे, कहाँ कहाँ घूमोगे, क्या आपका पर्पस है, क्यों आप जा रहे हैं, किस लिए आप वहाँ पे जा रहे हैं, कब आप वापस आएंगे, वो सारी चीज़ें भाई उसमें फैमिली टाइज, आपके बिजनेस डिटेल, आपकी फाइनेंशियल डिटेल, सब कुछ कवर लेटर के अंदर होती है, वो प्रॉपर मेंशन करनी होती है, ठीक है। Original leave letter from the company, अगर आप काम करते हैं, जॉब करते हैं तो आपको एक लेटर हेड चाहिए भाई, कंपनी के लेटर हेड पे आपको एक एनओसी चाहिए होती है, लीव लेटर जिसको बोलते हैं कि नो ऑब्जेक्शन, हमें कोई ऑब्जेक्शन नहीं है, बंदा घूमने जा रहा है, इस तरीके से। If the applicant is student तो नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट लेटर वो स्कूल से चाहिएगा। तो ये चीज़ें चाहिए होती है भाई, एनओसी आपको बता दिया। उसके बाद इनविटेशन, ये कोई ज़रूरी नहीं है, हम जैसे Tourist वीज़ा अप्लाई करते हैं तो होटल बुकिंग पे करते हैं, तो इनविटेशन लेटर की जगह हम होटल बुकिंग लगाते हैं। If employer, proprietor, partner, director जो भी है तो कंपनी रजिस्ट्रेशन यानी कि बिजनेस प्रूफ हो गया, in which applicant company name should be mentioned, तो आपका नाम और उसका नाम, कंपनी का नाम उस पर मेंशन होना चाहिए, ठीक है। और, और एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो मैं आपको बताना चाहता हूँ वो है ये, ठीक है। इसमें क्या है, original notary attested needs to be done, यानी कि आपके जो डॉक्यूमेंट, जो आपका बिजनेस रजिस्ट्रेशन है वो अटेस्टेड होएगा नोटरी से, वो आपको नोटरी अटेस्ट कराना है, ठीक है। एंड अगर जीएसटी है तो वो भी नोटरी अटेस्ट कराना है। तो थ्री मंथ की आपकी सैलरी स्लिप अगर आप जॉब करते हैं तो उस पर कंपनी की सील और स्टम्प भी होनी चाहिए। सिक्स मंथ की personal bank statement, original copy attested by the bank, यानी बैंक से अटेस्ट करी हुई copies. Bank balance must be minimum one lakh I N R for one person. तो अब आप इस चीज़ को समझो, ये कहते हैं कि भाई एम्बेसी आपको कहती है कि एक लाख तो कम से कम आपके अकाउंट में होना चाहिए, हम आपको एलिजिबल करते हैं वीज़ा लेने के लिए। तो देखो ये सीन ऐसा है कि अब आप बहुत सारे बंदे सोचेंगे यार ये एक लाख डाल देते हैं। अगर आपके अकाउंट में ना एक लाख मेंटेन है, ये सवा लाख रुपया का पड़ा है, तब भी आपके अच्छे चांस हैं कि आपको वीज़ा मिल जाएगा। अगर आपके अकाउंट में दो है, ढाई है, तीन है, चार है, तो बहुत अच्छे चांस हैं कि आपको वीज़ा मिल जाएगा। सो ये एक बेस्ट ऑप्शन है आप लोगों के लिए, यूरोप का गेटवे, इसलिए मैं उसको बोल रहा हूँ। तो फॉर्म सिक्सटीन एम्प्लॉयर का होता है, रिटायर्ड हैं तो उनके डॉक्यूमेंट्स, रिटायरमेंट के डॉक्यूमेंट लगते हैं। अगर कोई बंदा रिटायरमेंट है तो फ्रीलांसर है, देखो कॉन्ट्रैक्ट डॉक्यूमेंट और लीव, ठीक है, cover letter as applicable, proof of regular income along with the last three months, ठीक है। तो बेसिकली आपका ये कहना है कि भाई वैसे बिजनेस है जिसका, तो सिक्स मंथ की बैंक स्टेटमेंट उठा के आप लगा दो उसमें, बात खत्म हो गई। फ्लाइट टिकट हो गई भाई, राउंड ट्रिप आपको दिखानी पड़ती है, ठीक है, एंड होटल रिजर्वेशन हो गई, ट्रैवल इंश्योरेंस हो गया, एंड आपका original authorization letter is required from the applicant and travel agent in case applicant is application is submitted by the representative. तो इसका तो कोई मतलब मतलब मैटर ही नहीं है। पासपोर्ट की कॉपीज चाहिए, first and last visa pages of the passport, यानी कि जो पासपोर्ट है आपका उसकी भी स्टम्प पे अगर आपके लगी है तो वो भी कॉपी आपको वी एफ एस में लेके जानी है। आधार कार्ड आपको लेके जाना, उसकी फ़ोटो कॉपी लेके जानी है, कोई पुराना पासपोर्ट है तो वो भी आपको लेके जाना है। एंड uh, उसके बाद एडिशनल डॉक्यूमेंट है आपकी ट्रैवल आइटनरी। तो ये सारे डॉक्यूमेंट्स है भाई। बेस्ट टाइम है आपको कि ये वीज़ा इनको अभी करा, अगर अभी के टाइम में आप अप्लाई करते हैं तो मिल जाएगा भाई, ठीक है। तो ये था इसका पूरा प्रोसेस। अब आपको क्या करना है, अगर आप हमसे सर्विस लेना चाहते हैं तो भाई आप कांटेक्ट करो, डिस्क्रिप्शन में लिंक है instagram का, नॉमिनल चार्जेस के साथ आप ये सर्विस ले सकते हो। सक्सेस रेशो काफ़ी ठीक है एंड अगर आपका प्रोसेस ईजिली हो जाता है, सारी चीज़ें सब हो जाती हैं टाइमली, तो डेफिनेटली बहुत अच्छे चांस हैं कि आपको ये वीज़ा मिल जाएगा। तो टर्की का वीज़ा के लिए आप हमसे डेफिनेटली कांटेक्ट कर सकते हो एंड अगर और का भी कोई आपका डाउट है, कोई क्वेरी है, तब भी आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हो विदाउट एनी प्रॉब्लम। तो ऐसी वीडियोस इस चैनल पे आती रहती हैं, आपका अपना चैनल है, डेफिनेटली आप इसको सब्सक्राइब कर सकते हो। अगर आपको इन्फॉर्मेशन आप ये लोगों के साथ शेयर कर सकते हो, अपने फ्रेंड्स के साथ, ट्रैवलर्स के साथ जिनको वीज़ा लेना है उनके साथ। तो होपफुली मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye, thank you so much for watching.